फ्रेश दूध और सब्जी के लिए अब घंटों इंतजार नहीं। बिग ब्लिस पर ऑर्डर करें और 10 मिनट में पाएं अपने घर फ्रेश दूध और सब्जी। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Market Times TV. मैं हूं आपके साथ शालिनी श्रीवास्तव। कमोडिटी बाजार से जुड़ी बड़ी खबरों पर नजर डालते हैं फटाफट अंदाज में। भारत ने रूस से कच्चे तेल की डिलीवरी के लिए एडवांस बुकिंग की है। ये सौदा तेल PSU Bharat petroleum corporation limited ने किया है। कंपनी ने मई की लोडिंग के लिए 2 मिलियन बैरल तेल खरीदा है। महाराष्ट्र में प्याज उत्पादकों की समस्या कम होती नजर नहीं आ रही है। इस साल किसानों को 300 से 400 रुपए प्रति क्विंटल पर प्याज बेचने को मजबूर होना पड़ रहा है। महाराष्ट्र में देश का करीब 40% प्याज होता है। गर्मी की शुरुआत के साथ नींबू की कीमतों में तेज उछाल देखने को मिल रहा है और कीमतें 350 रुपए प्रति किलो तक पहुंच गई हैं। वहीं मिर्च की कीमतें भी 200 रुपए प्रति किलो का स्तर पार कर गई हैं। सरकार ने देसी कपास की फसल को बढ़ावा देने के लिए अनुदान की योजना शुरू की है। कृषि के माध्यम से किसानों की आमदनी को बढ़ाने के लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। अब कृषि क्षेत्र में आ रही नई नई तकनीकों का भी किसानों को फायदा मिल रहा है। पिछले 2 से 3 दिन से विदेशी बाजारों में लगातार मजबूती का रुख बना होने के कारण घरेलू बाजार में भी सोया तेल की कीमत धीरे धीरे बढ़ने लगी है। इंदौर में सोयाबीन तेल के दाम एक बार फिर 1490 से 1500 रुपए प्रति 10 किलो पर पहुंच चुके हैं। sarson तेल के दाम आसमान पर हैं। इन दिनों sarson का तेल उच्चतम स्तर से करीब 35 से 40 रुपए प्रति लीटर सस्ते में बिक रहा है। एक बार फिर sarson तेल 5 रुपए की गिरावट के साथ अब 165 रुपए प्रति लीटर पर बिक रहा है। इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड यानी कि IGL ने CNG की कीमत में 2.5 रुपए का इजाफा किया है। IGL ने दिल्ली में अब CNG की कीमत 2.5 रुपए प्रति किलोग्राम बढ़ाकर 69.11 रुपए प्रति किलोग्राम कर दी है। खाद्य तेलों के संगठन सी ने अपने सदस्यों से दाम नहीं बढ़ाने का आग्रह किया है। सॉल्वेंट एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन ने अपने सदस्यों से कहा है कि ग्राहकों को असुविधा से बचाने और उन्हें राहत देने के लिए फिलहाल अधिकतम खुदरा मूल्य यानी कि MRP में बढ़ोतरी से बचना चाहिए। केंद्र सरकार ने परियोजना प्रस्तावकों को अपनी परियोजनाओं को पूरा करने और ब्याज सबवेंशन का लाभ उठाने की सुविधा के लिए वर्ष 2018 से 2021 के दौरान अधिसूचित सभी योजनाओं के संबंध में ऋण के वितरण हेतु समय सीमा 30 सितंबर 2022 तक बढ़ाने का निर्णय लिया है।
अर्थव्यवस्था खुलने के साथ ही दाल महंगी होने लगी है। बीते एक महीने में दाल दलहन के भाव 16% तक बढ़े हैं। वहीं महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश जैसे बड़े उत्पादक राज्यों में अरहर की फसल 30% तक कम उतरने की आशंका जताई जा रही है। तो कमोडिटी बाजार से जुड़ी बड़ी खबरों में आज बस इतना ही और बड़ी अपडेट्स और खबरों के लिए आप बने रहिए Market Times TV के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है। ऐसे में आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। बिग ब्लिस है आपके साथ। अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप और सिर्फ 10 मिनट में पाए अपना सारा सामान। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।